नमस्कार, मैं हूँ गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number one news channel clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में।
कर्मचारियों को लगा बड़ा झटका, प्रबंधन ने विशेष भत्ते पर लगाई रोक। अधिकारी कर्मचारियों के लिए बड़ी खबर है, प्रबंधन के द्वारा उनके विशेष भर्ती पर रोक लगा दी गई। ऐसे में उन्हें विशेष भत्ते का लाभ नहीं मिल पाएगा। मुख्यालय के द्वारा इसके लिए आदेश जारी किए गए हैं। सेल मुख्यालय की तरफ से जारी हुए इस आदेश के बाद अब 1 नवंबर 2022 अधिकारी कर्मचारियों को विशेष भत्ते का लाभ नहीं दिया जाएगा। स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से जारी इस आदेश के बाद अब बोकारो स्टील प्लांट सहित अन्य माइंस यूनिट में काम करने वाले 600 से ज्यादा कर्मचारी अधिकारियों को बड़ा झटका लगा है। 26 नवंबर से बदलेगा मौसम, पश्चिमी विक्षोभ लो प्रेशर का दिखेगा असर। मध्य प्रदेश के मौसम में बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। अगले सप्ताह से प्रदेश में ठंड पड़ेगी। विभाग के पूर्वानुमान की माने तो अगले पांच दिनों तक मध्य प्रदेश का न्यूनतम तापमान में कोई खास बदलाव नहीं होने के संकेत दिए। हालांकि नवंबर के अंत तक मौसम शुष्क बना रहेगा, जबकि चक्रवाती हवाओं के क्षेत्र निर्मित होने की वजह से कुछ क्षेत्रों पर इसका प्रभाव देखने को मिल सकता है। बिजली उपभोक्ताओं के लिए अच्छी खबर, नहीं लगाने होंगे बिजली विभाग के चक्कर। मध्य प्रदेश सरकार लगातार जनता के हित के लिए कई बड़े कदम उठा रही है ताकि प्रदेश की जनता को ज्यादा से ज्यादा सुविधा प्रदान कर सके। इसके लिए मध्य प्रदेश शासन लगातार काम कर रही है। हाल ही में प्रदेश में एक ऐसी सुविधा शुरू की गई जिसके चलते प्रदेशवासियों को बिजली बिल से जुड़ी सारी जानकारी घर बैठे मिल सकेगी। मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी ने बिजली उपभोक्ताओं के लिए एक ऐसी ही सुविधा उपलब्ध कराई जिससे लोगों का समय भी बचेगा और घर से दूर होने के बाद भी बिजली बिल से जुड़ी सारी जानकारी घर बैठे मिलेगी। प्रदेश के इन दो जिलों में नहीं होगी शराब की बिक्री। गुजरात विधानसभा चुनाव को देखते हुए मध्य प्रदेश सरकार ने गुजरात के सीमावर्ती जिले झाबुआ और अलीराजपुर में शराब की बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया। चुनाव प्रक्रिया में मतदान समाप्त होने के 48 घंटे की अवधि के दौरान उस मतदान क्षेत्र के भीतर किसी होटल, आहार गृह, मधुशाला में अथवा किसी अन्य सार्वजनिक तथा निजी स्थान में कोई भी स्पिरिट युक्त मादक पदार्थ या वैसी ही प्रकृति का अन्य पदार्थ न विक्रय किया जाएगा और न ही वितरित होगा। कांग्रेस के नवनिर्वाचित अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे 26 नवंबर को आएंगे इंदौर। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के नवनिर्वाचित अध्यक्ष व राज्यसभा नेता प्रतिपक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे 26 नवंबर को शाम साढ़े पांच बजे नई दिल्ली से विमान द्वारा देवी अहिल्याबाई होलकर विमानतल इंदौर पर आएंगे। यहां से वो महू जाएंगे। इंदौर शहर कांग्रेस अध्यक्ष विनय बाकलीवाल एवं प्रवक्ता अमित चौरसिया ने बताया कि 26 नवंबर को भारत का संविधान दिवस मनाया जाता है।
आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं सहायिकाओं को मिल सकता है लाभ। राज्य शासन के द्वारा आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को बड़ी राहत दी गई। दरअसल मध्य प्रदेश के आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और सहायिकाओं को ड्यूटी पर कार्य में बूथ लेवल अधिकारी के तौर पर लगाई जा रही है। मामले को लेकर पूर्व में भी कलेक्टर्स को पत्र लिखा जा चुका है। बावजूद इसके कार्यकर्ताओं की ड्यूटी लगाई जा रही है, जिस पर अब शासन ने निर्वाचन पदाधिकारी से बड़ी मांग करते हुए अनुरोध किया है। एरियर भुगतान, पुरानी पेंशन बहाली समेत अन्य मांगों को लेकर पेंशनर्स का प्रदर्शन। शासकीय कर्मचारियों की पुरानी पेंशन की बहाली, न्यूनतम पेंशन नौ हजार रुपए करने, केंद्रीय तिथि से महंगाई दर में वृद्धि सहित अन्य बातों के लिए भी प्रदेश के पेंशनर्स गुरुवार को राजधानी के नीलम पार्क में एकत्रित हुए और प्रदर्शन किया। पेंशनर्स एसोसिएशन के वरिष्ठ प्रांतीय उपाध्यक्ष गणेश दत्त जोशी ने कहा कि अपनी मांगों के संबंध में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, मुख्य सचिव एवं अपर मुख्य सचिव वित्त को अनेक बार ज्ञापन दिए, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। केरल की तर्ज पर खुशीलाल आयुर्वेद संस्थान में मधुर संगीत के साथ होगा पंचकर्म उपचार। आयुर्वेद के जिस पंचकर्म विधि के सहारे केरल ने पर्यटन के नक्शे पर जगह बनाई, मध्य प्रदेश भी उसका सहारा लेने जा रहा है। मध्य प्रदेश में इसको लेकर राजधानी के पंडित खुशीलाल शर्मा शासकीय आयुर्वेद महाविद्यालय एवं संस्थान में पहला प्रयोग हो रहा है। यह 50 लोगों की क्षमता वाले पंचकर्म विभाग को तैयार कर लिया गया है, जहां मधुर संगीत की धुन पर पंचकर्म किया जाएगा। यहां पंचकर्म कराने वालों को पांच सितारा होटल की तरह सुविधा मिलेगी। इसके लिए निर्धारित शुल्क चुकाना होगा। पीजी तीसरे सेमेस्टर के बीच दिसंबर तक कॉलेज करवा सकेंगे प्रायोगिक परीक्षा। स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम की परीक्षाओं को लेकर देवी अहिल्या विश्वविद्यालय ने शेड्यूल बना लिया है। पहले पीजी तीसरे सेमेस्टर की मुख्य परीक्षा रखी है। 10 से 20 दिसंबर के बीच एमए, एमकॉम, एमएससी, एमएसडब्ल्यू सहित अन्य कोर्स के पेपर होंगे। वहीं कॉलेजेस को प्रायोगिक परीक्षा 20 से 25 दिसंबर के बीच करवाना है। एमपी के कॉलेजेस में 536 पदों पर होगी भर्ती। मध्य प्रदेश में रोजगार को लेकर बड़ी खबर है। उच्च शिक्षा विभाग केंद्रीय विद्यालय क्रमांक दो और तकनीकी शिक्षा विभाग में भर्तियां निकली हैं। पहली बार सरकारी कॉलेज में योग विज्ञान के नियमित पद स्वीकृत किए गए। आठ नए आदर्श कॉलेज के लिए 536 पदों की स्वीकृति आदेश जारी हुए हैं। उच्च शिक्षा मंत्री मोहन यादव ने कहा कि प्रदेश में पहली बार सरकारी कॉलेज में योग विज्ञान के नियमित पद स्वीकृत किए गए।
तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए Clean News MP को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।